तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि फ्री फायर में कौन सा पेट है जो है Hp God Pet. मतलब कि आपको पता है कि हमारी गेम में बहुत सारे एचपी बढ़ाने वाले कैरेक्टर है, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को मैं बता दूं कि हमारे गेम में एचपी से रिलेटेड ज़बरदस्त ज़बरदस्त पेट भी है और इनमें से कुछ पेट हमारे एचपी को बढ़ाते हैं और कुछ पेट हमारे एचपी को एनिमी के अटैक से बचाते हैं। मतलब कि ये सभी पेट एचपी से ही रिलेटेड है और ये सभी एचपी वाले पेट एक से बढ़कर एक है। लेकिन हमारे गेम में एक और न्यू पेट आ चुका है और जिसका नाम है फ्लैश पेट और इसकी भी एबिलिटी एचपी से ही रिलेटेड है। और अब यहाँ पर यह सवाल पैदा होता है कि इस पेट के गेम में आने के बाद जो बाकी दूसरे एचपी वाले पेट है और कैरेक्टर है, क्या उनका काम तमाम हो जाएगा? और इसी सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। मतलब कि इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इस पेट की एबिलिटी क्या है और साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूँ कि कौन सा एचपी वाला पेट है सबसे बेस्ट पेट, मतलब कि कौन सा पेट है जो है Hp God Pet. तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इस न्यू पेट की एबिलिटी के बारे में बताने वाला हूँ और भी साथ में दूसरे एचपी की एबिलिटी वाले पेट है उनके बारे में भी बताने वाला हूँ, ताकि आपको कुछ कंफ्यूजन हो तो वो भी दूर हो जाएगा। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा एचपी वाला पेट कितने नंबर पर है। तो चलिए अब देखते हैं कि किस पेट की क्या एबिलिटी है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं हम हम गेम में नॉर्मली एक मेडिकिट मारते हैं तो हमें कितना एचपी मिलता है। सिंपली आप देख सकते हैं कि मेरा मेडिकिट मारने से पहले 100 एचपी था और अब 175 एचपी हो गया है। मेडिकिट मारने से पहले मेरा 100 एचपी था और अब मेरा 175 हो गया है। मतलब कि एक मेडिकिट से हमें नॉर्मली गेम में 75 एचपी मिलता है। लेकिन यहीं पर आप जब स्पिरिट फॉक्स की एबिलिटी यूज़ करोगे तो आपको 10 एचपी एक्स्ट्रा मिल जाएगा एक मेडिकिट पर। मतलब कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा 100 एचपी है और देखते हैं कि यहाँ क्या होता है। सिंपली आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने मेडिकेट मार लिया और मेरा एचपी 100 से 185 हो गया। मतलब कि स्पिरिट फॉक्स ने हमें 10 एचपी एक्स्ट्रा दिया है। और अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं डिटेक्टिव पांडा पेट की एबिलिटी क्या है। तो इसकी एबिलिटी ये है कि जब भी आप एनिमी का किल करोगे तो आपको एक किल पर 10 एचपी इंस्टेंटली मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है कि एक किल करने पर आपको 10 एचपी एक्स्ट्रा मिलेगा। तो गाइस अब देखते हैं पांडा पेट की एबिलिटी। तो मैंने एक बंदे को नॉकडाउन कर दिया, उसके बाद मैं उसका किल कंफर्म करता हूँ, मुझे तुरंत ही 10 एचपी एक्स्ट्रा मिल जाता है। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि मुझे 10 एचपी एक्स्ट्रा मिल गया। तो अब इसको छोड़कर बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट पेट की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट पेट है ओटेरो पेट।
नॉर्मली क्या होता है कि अगर आपको अपना ईपी बढ़ाना है तो आप इनहेलर या मशरूम खा के अपना ईपी बढ़ाते हो, लेकिन यहाँ पर आप जब ओटेरो पेट को यूज़ करोगे तो, तो आप किसी भी चीज़ ट्रीटमेंट गन या मेडिकिट से एचपी बढ़ाओगे तो आपका जितना भी एचपी बढ़ेगा ओटेरो पेट उसका 65% आपको ईपी देगा। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप एक मेडिकिट मारते हैं तो ओटेरो पेट आपको एक मेडिकिट के साथ 42 ईपी देगा। तो ये थी ओटेरो पेट की एबिलिटी। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पेट की तरफ, जो कि वो है हमारा न्यू फ्लैश पेट। तो देखते हैं कि इस पेट की क्या एबिलिटी है। तो ये पेट क्रोनो के शील्ड के जैसा है। ये हमारे एचपी को एनिमी के अटैक से बचाता है। अगर कोई भी एनिमी हमें पीछे से डैमेज देता है तो 25% डैमेज खुद खा लेगा और हमें बचा लेगा इस 25% डैमेज से, जो कि एचपी बढ़ाने जितना ही इम्पोर्टेंट है एचपी बचाना। जो कि ये पेट आपको एनिमी के साथ फाइट के वक्त क्रोनो की जैसे जान बचा सकता है। तो ये थी हमारी न्यू फ्लैश पेट की एबिलिटी। तो अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पेट की ओर, जो कि है हमारा येती पेट। तो इसकी एबिलिटी के बारे में शायद आप में से कुछ लोगों को पता हो। मतलब नॉर्मली गेम में क्या होता है आपको पता ही होगा। अगर आप ग्रेनेड को हाथ में लेकर फोड़ते हो तो फिर तो आपका कोई बचने का सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन यहीं पर आप जब येती पेट को यूज़ करोगे तो, तो ये आपको किसी भी ग्रेनेड के 30% डैमेज से बचा लेगा। यानी कि अगर आप ग्रेनेड हाथ में लेकर भी फोड़ते हो तो भी आप बच जाओगे। तो गाइस अब मैं आपको बता दूं कि आप बोलोगे कि तेरा इतना ही एचपी क्यों बचा, क्योंकि मेरा येती पेट मैक्स नहीं है, इसीलिए मेरा इतना ही एचपी बचा। तो ये तो हो गई हमारी येती पेट की एबिलिटी। तो इसी के साथ हमने सभी एचपी वाले पेट की एबिलिटी तो देख लिया है। तो चलिए अब हम देखते हैं कौन सा एचपी वाला पेट है सबसे बेस्ट। तो फिफ्थ नंबर पे है हमारा डिटेक्टिव पांडा पेट, जो कि हमें एक किल करने पर एक्स्ट्रा टेन एचपी देगा। उसके बाद फोर्थ नंबर पे है हमारा स्पिरिट फॉक्स पेट, जो कि हमें हर मेडिकिट पर 10 एचपी एक्स्ट्रा देगा, मतलब कि टोटल 85 एचपी। और थर्ड नंबर पर है हमारा येती पेट, जो कि किसी भी चीज़ के फटने या फिर ग्रेनेड के 30% तक डैमेज से आपको बचा लेता है। जो कि सेकंड नंबर पर है हमारा ओटेरो पेट, जो कि ट्रीटमेंट गन या फिर मेडिकिट से एचपी बढ़ाने के साथ साथ ये उस एचपी का आपको 65% तक ईपी भी देगा। अगर आप एक मेडिकिट मारते हो तो ओटेरो पेट आपको उसके साथ 42 ईपी भी देगा। और अब नंबर वन पर हमारा जो सबसे बेस्ट पेट है वो है हमारा फ्लैश पेट, जो कि आपके एचपी को एनिमी के अटैक से बचाता है, जिससे आप गेम में बहुत ही ज़्यादा फायदा उठा सकते हो। इसीलिए यही पेट है एचपी रिलेटेड सबसे बेस्ट पेट। और अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।